तेरे दूर जाने से ये जिन्दगी अधूरी है, हवाय मुझे अब जहर लगे पर सांस लेना भी जरूरी है। अब दूसरा ये कि, ना भरी महफिल में बुलाया करो, मेरी आँखे नराज हो जाती है। नीद आँखों से गूं है, अरसा हो गया और वो बेवफा आज भी सो जाती है। तो अब जो मेरी पोईट्री है, आप जानते हैं। ये मैंने एक लफस्टोरी बनाई हूँ, हिंदू और मुसल्मान, मन के उपर। तो ये ऐसे कि मेरा इश्क, मेरी महबत, सब उसी का इमान है, वो मेरी जिंदगी, शोहरत और वो ही मेरी शान है। अरे क्या फरक पड़ता है इस जमाने को मेरे इश्क से, हाँ मैं मानता हूँ मैं मंदिर का पाठी और वो मेरी कुरान है। मैं मंदिर भी ना जाता, वो पाठ समय की नमाजी है, मैं पंडितों का रहने वाल और मौल धरम की शहजादी है। यूं तो उसकी इज़त में ही हाँ मेरा समान है, हाँ मैं मानता हूँ मैं हिंदू और मेरी महतरमा मुसल्मान है। मैं जीन्स टीशिट पहनने वाला, वो बुर्खे में रहने वाली है, मैं नमस्कार सबको करता हूँ, अस्सलाम वालेकुम कहती है। मैंने इश्क किया है दिल को देख, कोई धरम को मैंने माना नहीं, या हिंदू मुसल्म में बैर बड़ा, ये दिल ने मेरे चाना नहीं। मुझे पता है ये इश्क मेरा दिल से नामेबान है, हाँ मैं हिंदू हूँ और वो मेरी पहली आजान है। अब भुला दूनो इसको ये मेरे घरवालों का फरमान है में दिल को उसके प्यार का थोड़ा कर्ज थोड़ा एसान है यहां तो ही नहीं लिखा कि प्यार मत करो अगर लड़की मुसल्मान है अब जमाने से बाते सुन सुन के नहीं से दूर जा चुगी है तो मैंने उसके लिखाएगी चाहे दूर है पर यादो का महल मेरा मिटा नहीं यहां इश्क, महबब, धर्म देखे करो बगवर कुरान में लिखा नहीं अरे यहां तो लोग ही विकावों बने फिरते हैं इश्क तो सलास तक किसी बजार में विकाई नहीं पर आज वो मतर्म मेरे शहर में गुमनाम है दूर है तो क्या हुआ, वो आज भी मेरा भी मान है इश्क मेरा पूरा ना हुआ, थोड़ा सा नागाम है हाँ मैं हिंदू हूँ और वो मुसल्मान है